Hello everyone, so this is the next video in the series of MSO3 examination. कल एग्जाम है तो छोटी छोटी वीडियो बना के आपके कुछ डाउट क्लियर कर रही हूँ। This is video जिसमें हम लोग अगेन T.N. MADAN के एक और कंसेप्ट की बात कर रहे हैं, that is Life Cycle Rituals. हम लोगों ने बात कर ली थी लिविंग एंड डाइंग के कंसेप्ट की। मिक्स होके क्वेश्चन आता है तो आप सब मिक्स होके प्रेजेंट करेंगे चीज़ें। This is the concept of Life Cycle Ritual by the T.N. MADAN. Life cycle ritual नाम से ही समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है जो डायरेक्ट पंडित लोग होंगे maybe they can connect very easily, जो नहीं है वो सुन के समझ जाएंगे। कुछ कुछ हो सकता है रिजेंबल करता हो आप लोगों के कल्चर से भी इसमें चीज़ें। अब क्या होता है कि आप अपने जन्म से लेके, अ, मरणोपरांत मतलब अपनी, अ, डेथ के टाइम तक what are the rituals that you perform. तो यहाँ पे आपको मेंशन करना है in the different different point में। Life cycle rituals means all those ritual that are being performed, uh, from the life of the, uh, birth of the children till the death time तक। तो फर्स्टली जो, uh, रिचुअल परफॉर्म करा जाता है वो इलेवेंथ डे, बच्चे के होने के ग्यारहवें दिन के बाद एक प्यूरिफिकेशन वाला फंक्शन परफॉर्म किया जाता है, जिससे हवन काइंड ऑफ होता है, एक प्यूरिफिकेशन मानी जाती है, ठीक है। एट, uh, आफ्टर that अगर हम उसके बाद होता है बच्चे का अन्नप्राशन, जब उसे फर्स्ट सॉलिड मील मीन्स कुछ लिक्विड डाइट पे चल रहा होता है, मदर, uh, जो मिल्क होता है वो फीड कर रहा होता है कुछ सिक्स मंथ के अराउंड, then फिर अन्नप्राशन होता है। अन्नप्राशन मतलब इसी तरीके से लिखोगे आप इंग्लिश में भी, अन्नप्राशन में उसको फर्स्ट सॉलिड मील चखाया जाता है। Then you will mention मुंडन होता है, ठीक है। आ, मुंडन मतलब जब, अ, हेयर क्लीन कराए जाते हैं बच्चे के तो वो मुंडन एक सेरेमनी होती है, रिचुअल होता है। Then there is यज्ञो, अ, यज्ञोपवीता। यज्ञोपवीता मतलब जब वो बच्चा जनेऊ धारण करता है। आप जनेऊ नहीं लिखोगे, आप लिखोगे एक होली थ्रेड, वो एक धागा होता है जो, अ, रिलीजियस, अ, सिंबल है, that is जनेऊ, तो वो बच्चा वो धारण करता है, तब भी मतलब बॉय के लिए होता है तो, तो भी वो एक, अ, प्रॉपर फंक्शन होता है। Then at the time of the marriage बहुत सारे रिचुअल परफॉर्म करे जाते हैं। अब डिटेल में मैरिज एक्सप्लेन नहीं करनी है, बट हाँ एक दो लाइन लिख दोगे इसके बारे में अगर सिर्फ यही पूछता है तो। Then at the time of death जो है, मरने के, मरने के टाइम पे जो भी हमने देखा लिविंग एंड डाइंग में रिचुअल परफॉर्म किए जाते हैं, तो living and dying depend upon the karma of the person. तो ऑल these thing इसमें कम। बाकी नित्य कर्मा मीन्स नित्य मतलब डेली, कर्म मीन्स काम, तो डेली के काम जो है वो कर। तो नित्य कर्मा are the routine chores, uh, that are perform by the life of the या the people of Kashmiri Pandit. Kashmiri Pandit के बारे में इनकी स्टडी थी। ये प्रॉपर कहते थे कि जो कश्मीरी पंडित हैं they are moralistic in nature, वो मॉरलिस्टिक होते हैं नेचर में और वो प्रॉपर अपने कर्म और धार्मिक प्रिंसिपल परफॉर्म करके चलते हैं। Plus the next thing is they do not believe in sannyasi life. Sannyasi life means to live away from home and, uh, all the things. Uh, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी से, uh, दूर जाके एक सन्यासी जीवन व्यतीत करने पे the people Kashmiri Pandit do not, uh, believe. ये प्रॉपर एक गृहस्थ जीवन जीते थे। गृहस्थ, uh, प्रॉपर होता है मतलब घर बसाना, एक घर होता था, और उसी के साथ साथ अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को फॉलो करते थे, ठीक है। कर्मा मतलब जो कर्मा का कंसेप्ट है, कर्म करे जाओ फल की चिंता मत करो, गीता यही कहती है। Gita is a holy, Gita is not a person ना, गीता हमारी रिलीजियस जो होली टेक्स्ट है वो भी यही कहती है कि कर्म करे जाओ फल की चिंता मत करो। तो यही कर्मा के कंसेप्ट पे ये लोग बिलीव करते थे। So this is the concept of life cycle ritual. Combined आता है तो मिक्स करके लिख देना, अलग अलग पूछता है तो बेसिक कंटेंट आपको पता है।
वैसे भी एक कंसेप्ट पूछेगा तो आप मिक्स करके दोनों चीज़ें लिख सकते हो क्योंकि लिंक्ड हैं चीज़ें यहाँ पे, ठीक है। So this is all for this video. Next video में will try to cover up a different concept. If these videos are helpful then helpful हो, कुछ ना कुछ तो हेल्प हो ही जाएगी, ठीक है। तो अभी कुछ आ, काम बहुत ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, जस्ट देखो क्योंकि कल एग्जाम है, जस्ट देखो, सुनो एंड प्रिपेयर वेल। एक दो बार सुन लोगे तो ही कुछ कंटेंट मिल जाएगा और बना बना के लिख पाओगे। वैसे भी कोई रट के तो जाते नहीं हो आप लोग IGNOU के एग्जाम्स में, I know, but give up करके मत आया करो यार। I came to know with student कि यार गिव अप कर रहे हैं बच्चे, मतलब बच्चे क्वेश्चन ही नहीं करते हैं। मैं इसके बारे में एक वीडियो बनाती हूँ छोटी सी, उसमें बात करेंगे, बाकी टॉपिक्स को चलने देते हैं।